क्यासे आप सब होप आप सब बच्छे होंगे हैपी होंगे एंड हेल्दी होंगे तो आज का ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ मैंने कुछ ओनलाइन शॉपिंग करके मंगवा है यूज्वली मैं बेरली लाइक मैं ओनलाइन शॉपिंग बहुत कम करती हूं अब फाइनली उसे अन्बॉक्सिंग करूंगी तो चलिया उन्बॉक्सिंग करते हैं यह लुग सारे लगे होए कि सबको दिखाना है अन्बॉक्सिंग में बडिए है तो यह रहा मेरा बॉक्स यहाँ परा हुआ है तो अब अन्बॉक्सिंग करती हो और दिखाती हूँ क्या मंगवाया है जो बहुत ही जरूरी था मंगवाना मुझे तो लेस्ट सी ओपेंड करके दिखाती हूँ क्या मंगवाया है मैंने एक्च्वल में मंगवाया है मैंने वील्स वाला शू और गनाइजर इतना अच्छा है यह वील्स होनी की वज़े से आप अंडर बैडे से डाल सकते हैं और रोल करके क्लीन करना भी निकालना भी बहुत एजी है इतने दिन तरह मैं देख रही थी बट मुझे वील्स वाला चाहिए था तो मिल नहीं रहा था जो भी था इन स्टोर ना विदाउट वील्स वाला तो मुझे जो चाहिए था एक्चल में वील्स वाला तो कुछ जो लुक है इसका पहले आप लोगों से शेयर करती हो यह ही हो रही है क्योंकि इसी त्रिशू के भी बहुत सारे हो जाते मेरे हैं और शॉर भी बहुत जादा शूज यह सब लाइक करते हैं तो सब के मिला के अब जगा की दिकत हो रही है तो यह मंगवाना मैंने बहुत दिन से सोचा था बट लाइक आज अपने सैंडल्स पीस में करूंगी और चलिए साथ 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 शेयर करते हूं मेरे पस जो भी जितने भी कुछ पीसे सैंडल्स के कैसे कलेक्शन मैंने रखे हैं अभी फिलाल तो चलिए वो सब भी आप लोगों से शेयर करते हो साथ में तो लेट सी पहले निकाल लेती हूं वहां बाहर एंड इसमें के फाइनली दिखाते हूं कैसा रहता है और इसमें लेट सी रहरा एल पलू मैं में शेयर के झाल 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 सुपट मेंगल जो मैंने थोड़े से collections रखे हैं outfit के accordingly and थोड़े से जो regular use के shoes and boots है तो वो सब अभी नीचे है तो वो सब अभी नहीं share करें आप लोगों के साथ and ये famous footwear से online मैंने मंगवाया था जो last गई हुई थी shopping करने के लिए तो ये भी unpack करूंगी तो आप लोग से share करते हो आ गया है मेरा parcel finally तो चलिए पहले वो packing करते हूँ और दिखाते हूँ कैसा रह रहा है ये shoe organizing bin में तो let's see दिखाते हूँ थोड़े देर में आप लोगों से organize करते हूँ पीस में बहुत अच्छा का सा organize हुआ like 17 to 18 पेर एक में आ गया है तो अभी दिखाते हूँ इसका look and the best part is that कि ये आराम से under the bed जा सकता है तो let's see कैसा look है इसका इसका इतने सारे like 18 पेर इसमें आ चुके है and the best part is that आप आराम से इसको under the bed रोल करके डाल सकते है and when you need इसे रोल करके निकाल के and clean करना भी बहुत easy रहेगा it's really very helpful for me she's so excited more than me there you go this is from famous footwear and here's phi बहुत ही अच्छा कोई जादा निये comfortable है like this so this is one which I ordered rolling bin बहुत ही अच्छा रहा मेरे लिए तो जो भी once in a while outfit पे पहनने वाले ना सब मैंने ये shoe rolling bin organizer में organize कर लिया इसकी वज़े से जो जहां पे मैंने organize किया हुआ था सारे sandals and shoes मेरे closet के under closet बहुत ही हलका और clean लग रहा है लोगों के साथ description box में share कर दूंगे बहुत ही reasonable only like 22 dollar में ये two bins आये हैं तो price भी बहुत अच्छी है कितना nice and clean लग रहा है मेरा closet भी organized लग रहा है जो shoes का portion था and जो bin भी है वो भी nice and organized लग रहा है तो बस अब थोरे देर में अब organize होके थोरे फ्रेश होके and then फिर आप लोगों से मिलती हूँ थोरे देर में फ्रेश होके ये आ गई हूँ अच्छा लग रहा है हलका सा feel good तो अब नीचे जा रही हूँ दिन का lunch का preparation करने के लिए तो दिन में आज lunch में चिकन बना रही हूँ चिकन और राइस एंड बचों के लिए थोरा सा सबजी वाली खिचरी कर लूँगी ताकि वो चिकन के साथ खा सके राइस एंड चिकन थोरा सा थोरा सा खिचरी बना लेने से उनके लिए भी अच्छा होता है तो बस अब चलती हूँ दिन के lunch की preparation करने के लिए तो चलती तो बस चिकन बनाने के लिए मैं मसाले वाला चिकन बनाऊंगी तो चिकन को मैने अच्छे से दो के clean कर लिया अब इसे मैरि ने कर रहिए हो मैं तो उसके लिए पहले मैं बसे डाला है नमक स्वात के अनुसार इसमेर मैं एड कर रह व्ली पौडर और मैंने यहाँ एड अब इसके साथी साथ मैं यहाँ दो बरे चमच अद्रक लहशन का paste आड़ एड़ कर रही हूँ और इसके बाद मैं इसमें थोरा सा यहाँ एक चमच घी एंड थोरा सा कटा हुआ हरा धनिया यहाँ डियाड कर रही हूँ और जीरा और सुखे गोटे गरम मसाले एड़ कीए है जैसे ही यह गोडेन हो जायेगा इसके साथ ही यहां मैं सारे कटी हुए उनियन डालके और इसे अच्छे से फ्राई कर लूगी गोडेन ब्राउन होने तक अनियन जैसे ही golden brown हो जाएगा अब इसमें दो चमच फिर से अद्रक लेशन का पेस्ट आड़ कर रही हूँ और अद्रक लेशन का पेस्ट यहाँ आड़ करके जादा नहीं भुनना है या around 1-2 मेर तक high flame पे इसे भुनने के बाद इसमें साथी साथ मैं टमाटर एड़ कर दूँगी और टमाटर को soft होने तक थोड़ा सा पका लेना है और जैसी ही यह टमाटर पक जाएगा जो मैंने chicken marinate करके रखा था वहाँ यहाँ वो सारे chicken को add करके और इसे अच्छे से मैं cover करके यहाँ साथी साथ यहाँ भुनना है ताकि यह पानी छूटते छूटते हमारे chicken अच्छे से पक पी जाए और fry भी हो जाए साथ में जब तक फ्राहिए जब तक फ्राहिए साथ में बच्छो की ब्रॉकली वाले खिचरी चरहाई है अन राइस हो चुका है जब तक जब तक chicken fry हो रहा साथ में जब जीड भी करूँगे एंध डिव हो किच्छे समेट भी लेती हु क्लीन आप कर लेती हो तब तब तक तो यहां किचन क्लीन अप करने से पहले मैंने इशी और त्रिशो को वहां पे आपल दे दिया था खाने के लिए तो इन जेरल हम लोग हर दिन ब्रेकपस्ट और लंज के बीच में बचों को चाहे योगर्ट शेक या फ्रूट्स कुछ न कुछ स्नाक दे देते हैं खाने के लिए तो एक गाप के बिट्वीन में हेल्दी स्नाकिंग भी हो जाती है बस यहां साथ में किचन क्लीन अप के साथ यहां चिकन भी आलमोस्ट यह बचों की खिचरी रेडी हो गई है तो उसे भी मैं प्लेट में निकाल की यह ब्रॉकली वाली खिचरी ठंडा कर लूँगी ताकि चिकन होते होते यहां खिचरी भी ठंडी रहे बचों को खिलाने के लिए तो बस यह दिन का इसके साथ ही अलमोस्ट अब काम फिनिश हो चु किचन का सारा काम ड़न हो गया चिकन बन गया क्लीन अप हो गया अब आई हो तीनो बच्चों को लंच कर वाने के लिए तो अभी पहले लंच कर वाऊंगी और फिर सारे बड़े खाएंगे तो यह रहे मेरे तीनो इशी ट्रिश्व और अहान मेरी तीनो प्रिंस लोग बैट जए बचों का लंच होग तो इसके साथ दिन का काम भी सारा काम फिनिश हो गया है और इसके साथ साहत मैं आज का भ्लॉग भी फिनिश करती हुथ तो अभी तक जिनोंने चैनल को सब्सक्राइब नही है प्लीश आपस्क्राइब कर कर के हमार वाल लाइफ शेरियं एंद का ह सब बन जाईए and as always stay happy stay safe take care of yourself bye bye for now take care bye